पाकिस्तान समेद भारत में भी लोगों को अपनी बहतरीन कॉमेडी से हसाने वाले किंग ओफ कॉमेडी उमर शरीफ ने दुनिया को अलवीदा कह दिया है 66 साल के उमर शरीफ कैंसर से जंगल लहे थे उन्हें बहतर इलाज के लिए एर एंबुलेंसे कराची से वाशिंटन ले जाया जा रहा था हालकि तबियत बिगड़ने के चलते जर्मनी में इमर्जेंसी लेंडिंग करवाई गई और वहाँ एक अस्पताल में इलाज के दौरान उन्होंने आखरी सास ली 10 सितंबर को एक पाकिस्तानी टेलिविजन होस ने उमर का एक वीडियो जारी करते हुए पाकिस्तान के पीम इमरान खान से उनका ट्रीटमेंट करवाने के लिए मदद मांगी थी वीडियो सामने आने के बाद भारतिय सिंगर दलेर महंदी ने भी इमरान से उमर शरीफ का इलाज करवाने की अपील की थी उमर शरीफ इंडिया के पॉपलर कॉमेडी शो दा ग्रेट इंडियन लाफ्टर चैलेंज में गेस्ट जजज बनकर नवजोत सिंग सिध्धू और शेकर सुमन के साथ शामिल हुए थे 14 साल की उमर से कॉमेडी की दुनिया में कदम रखने वाले उमर शरीफ साल 1989 के कॉमेडी स्टेज प्ले बकरा किष्टो में और बुढधा घर पर है में नजर आये थे जिने भारत में भी खूब पसंद किया गया था इसके अलावा उमर शरीफ का दशरीफ शो भी काफी पॉपुलर हुआ था मशूर कॉमेडियन कपिल शर्मा समेत कई भारते कॉमेडियन्स ने उमर शरीफ के निधन पर गहरा दुख जताया है उन्होंने उमर शरीफ की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा अलविदा लेजेंड